स्वागत है स्टूडेंट। यहाँ पे क्वेश्चन है कि a particle moves along a straight line O X. जैसे मान लो कि यहाँ पर पॉइंट ओ है और यहाँ पर पॉइंट एक्स है, तो एक पार्टिकल है जो कि एक स्ट्रेट लाइन है पूरा तुम्हारा ओ से लेकर के एक्स तक। तो एक पार्टिकल ओ से लेके एक्स तक मूव करेगा, ठीक ना, स्ट्रेट लाइन में। At time t seconds the distance is, जो ये जो दूरी कवर हो रहा है उसका एक इक्वेशन है, x equals to forty plus twelve t minus t cube. ये इक्वेशन के हिसाब से मेरा दूरी जो है यहाँ पे कवर हो रहा है। तो बोल रहे हैं कि how long would the particle travel before coming to rest. तो ये जो पार्टिकल है ये रुकने से पहले कितना दूरी तय करेगा, ये हम लोग को निकाल के बताना है। देखो बहुत सिंपल है कि अगर आप d x by d t करते हैं, मतलब एक्स का change with respect to time देखते हैं, तो उसी को वेलोसिटी कहते हैं। मतलब किस रेट से एक्स चेंज हो रहा है, किस रेट से पोजीशन चेंज हो रहा है, किस रेट से पार्टिकल का डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, टाइम के साथ कितना तेज़ी से आगे बढ़ रहा है, उसी को वेलोसिटी बोलते हैं। तो हम क्या करेंगे कि जो x दिया हुआ है इसको डिफ्रेंशिएट करके वेलोसिटी यहाँ पर निकाल लेंगे, जो d x by d t होगा, ठीक है। और इसमें d x by d t जो आप देख रहे हैं, ये 40 का पहले डिफ्रेंशिएशन होगा, फिर इसका होगा, फिर इसका होगा, तीनों का अलग अलग होगा। तो 40 तो एक फिक्स वैल्यू है, तो उसका डिफ्रेंशिएशन होगा ही नहीं, जीरो लिखेंगे उसको, कांस्टेंट है वो। 12 कांस्टेंट है और t का डिफ्रेंशिएशन 1 होता है, जैसे d t by d t करते हैं 1 आता है ना, उसी तरह से 12 इंटू वन हो जाएगा माइनस। देखो यहाँ पर क्या करना है कि t का पावर क्यूब है तो 3 बाहर आ जाएगा और t का पावर हो जाएगा 3 माइनस वन, एक घटा कर लिख देंगे जो कितना हो जाएगा थ्री टी स्क्वायर। तो टी क्यूब है तो उसका डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा थ्री टी स्क्वायर, तो उसको लिख देंगे थ्री टी स्क्वायर। तो यहाँ से मेरा जो वेलोसिटी है वो आ चुका है और वो वेलोसिटी है twelve twelve minus three t square. ये वेलोसिटी मेरा जीरो कब होगा, यही सवाल में पूछा था, how long would the particle travel before coming to rest. Rest पे आना मतलब कि वेलोसिटी का वैल्यू जीरो हो जाना, तो वेलोसिटी कितना है twelve minus three t square है, तो ये जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर अरेंज करेंगे, थ्री टी को उस तरफ भेज देंगे तो क्या हो जाएगा प्लस थ्री टी स्क्वायर, और ट्वेल्व जहाँ पर है वो वहीं पर रहेगा। फिर तीन से चार बार में कट जाएगा तो टी स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा चार, तो टी बराबर क्या हो जाएगा दो, रूट करेंगे ना तो टी बराबर हो जाएगा दो सेकेंड, मतलब दो सेकेंड बाद ये पार्टिकल जो है वो रुक जाएगा। तो कितना दूरी तय करेगा, तो यही इक्वेशन है दूरी का, यही इक्वेशन है डिस्टेंस का। तो इसी में हम लोग एक्स टी का जो वैल्यू है वो टू के बराबर यहाँ पे रख देंगे, ठीक है। तो टू के बराबर रख दो तो forty plus twelve into two कितना हो जाएगा, चौबीस, और माइनस टू का क्यूब एट है ना। तो देखो चालीस और चौबीस कितना हो गया, सिक्सटी फोर माइनस एट, तो फिफ्टी सिक्स मीटर यहाँ पे मेरा डिस्टेंस कवर करेगा ये रुकने से पहले। ऑप्शन सी सही होगा। Thank you so much for watching.